तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि क्या ट्वेल्थ की क्लास आर्ट्स के सब्जेक्टों के साथ पास करने के बाद क्या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का कोर्स कर सकते हैं या नहीं। तो अगर आपका ये डाउट है तो आपका ये डाउट मैं आपसे इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो अगर आपने ट्वेल्थ की क्लास को पास कर लिया है और आपको अगर ये जानना है कि ट्वेल्थ की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों डाउट होता है कि can I do C S C after twelfth arts, यानी कि ट्वेल्थ की क्लास आर्ट्स से पास करने के बाद क्या सी एस सी का कोर्स हम कर सकते हैं या नहीं। तो आपको मैं बताना चाहता हूं जी नहीं। अगर आपने ट्वेल्थ की क्लास आर्ट्स से पास की है तो दोस्तों आप कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का जो कोर्स है वो आप नहीं कर सकते। अगर आपको B.Tech computer science engineering का दोस्तों अगर आपको कोर्स करना है तो इसके लिए आपको जो ट्वेल्थ की क्लास है वो आपको पीसीएम के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी होगी। तो पीसीएम का मतलब होता है दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, जो कि आप इन सब्जेक्ट्स को ट्वेल्थ की क्लास में पढ़ते हो। तो ट्वेल्थ की क्लास पीसीएम के सब्जेक्टों के साथ पास करने के बाद ही दोस्तों आप कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग कोर्स के लिए एलिजिबल होते हो। तो अगर आपने ट्वेल्थ की क्लास आर्ट्स से पास की है तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। लेकिन आपके लिए दोस्तों एक रास्ता है, आप ट्वेल्थ की क्लास आर्ट्स से पास करने के बाद आप BA in computer science में दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया है कि क्या 12th Arts के बाद क्या कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का कोर्स किया जा सकता है या नहीं। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।